नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं dragon food ki kheti के बारे में। देखिए दोस्तों, अगर आप लोग हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखिए दोस्तों, dragon fruit ki kheti करना बहुत ही आसान हो जाता है, क्योंकि यह जो है सभी प्रकार की मिट्टी में बड़ी ही आसानी से हो जाती है और ये सामान्यतः इसमें किसी प्रकार का कोई भी रोग नहीं लगता है, इसलिए हमें dragon fruit ki kheti करने में और भी ज़्यादा आसानी होती है। और ये आप इस समय जो फल देख रहे हैं, ये फल जो है लगभग पंद्रह दिन का हो गया है और इसे लगभग दस से पंद्रह दिन और लगेंगे और ये पककर तैयार हो जाएगा। और उसके बाद हम dragon fruit ki kheti की बात करें, इसको कब लगाना है, तो मई जून को छोड़कर ये लगभग सभी महीनों में लगाई जा सकती है। ड्रैगन फ्रूट साल में सात बार फल देता है और इसका फल को तैयार होने में लगभग एक महीने का समय लगता है। लगने से लेकर पकने तक का समय जो है एक महीने का होता है। ड्रैगन फ्रूट बहुत ही गुणकारी फल है और इसे अधिक रोगों से लड़ने की क्षमता है। अच्छा, इसका मार्केट में जो प्राइस है वो लगभग अस्सी से सौ रुपये प्रति फल बिकता है और हमारे एक पेड़ में लगभग दस से बारह फल एक बार में आते हैं। अच्छा, हम बात करें कि ये लगभग कितने पौधे एक एकड़ में लगते हैं, तो एक एकड़ में लगभग साढ़े तीन हज़ार से लेकर चार हज़ार पेड़ तक एक एकड़ में लग जाते हैं। और ख़ास बात यह है कि इसका पेड़ जो है तीस से पैंतीस साल तक लगातार फल देता रहता है, हमको इसको बार-बार लगाना नहीं पड़ता है। अच्छा, आप ये जो देख रहे हैं इस समय, ये जो है हमने छत पर खेती लगा रखी है। गमलों में भी ये पेड़ जो है वो आसानी से तैयार हो जाता है। और देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों को ज़्यादा जानकारी चाहिए तो हमारे वीडियो के अंत में दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, आपको सारी डिटेल बता दी जाएगी। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।